आज मैं आपको इस वीडियो में जो आज यानी कि 24 फरवरी 2023 को नाइन्थ क्लास का beauty and wellness का पेपर हुआ था, इस पेपर के जितने भी एक एक नंबर वाले क्वेश्चन हैं उन सभी का आंसर बताऊंगा। पहले आप क्वेश्चन पेपर देख लीजिए। जैसा कि आप देख सकते हैं class 9th का है, beauty and wellness है और 2023 का ये क्वेश्चन पेपर है। यहाँ से आपके क्वेश्चन स्टार्ट होते हैं। पहले जो है पाँच पाँच नंबर वाले क्वेश्चन हैं। पहले तीनों क्वेश्चन जो है पाँच नंबर वाले हैं, लेकिन इनमें से कोई दो करने थे। उसके बाद तीन तीन नंबर वाले क्वेश्चन हैं। उसके बाद क्वेश्चन नंबर एट, ये भी तीन नंबर वाला है। नाइन, टेन, तीनों क्वेश्चन जो हैं तीन तीन नंबर वाले हैं। और जो क्वेश्चन नंबर इलेवन है, यहाँ से आपके एक एक नंबर वाले क्वेश्चन स्टार्ट हो जाते हैं। क्वेश्चन इलेवन है, थ्रेडिंग क्या है? आंसर देखें, एक टेम्परेरी हेयर रिमूवल टेक्निक है, यानी कि बालों को हटाने की एक टेक्निक है जिसे ज़्यादातर आईब्रोज, लिप्स, चिक्स यानी कि गालों पर और चिन ठुड्डी के बालों को हटाने के लिए यूज किया जाता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, क्लास के फायर क्या है? आंसर देखें, रसोई के सामान या बड़े-बड़े रसोई घरों में लगने वाली आग इस श्रेणी में आती है, यानी कि ये आग की एक श्रेणी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, इंटरप्रेन्योर क्या है? आंसर देखें, एक इंटरप्रेन्योर वो होता है जो खुद के आइडियाज़ पर एक बिजनेस स्टैब्लिश करता है, यानी कि स्थापित करता है। और उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, अक्षय स्रोत क्या है? तो आंसर है इसका सूर्य, जल और पवन, ये ऊर्जा के ऐसे स्रोत हैं जो कभी समाप्त नहीं होंगे, उनको अक्षय, अक्षय स्रोत कहते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, सी एन जी का पूर्ण रूप यानी कि full form of C N G होती है संपीड़ित प्राकृतिक गैस यानी कि compressed natural gas. Next question है सिक्सटीन, शरीर के स्ट्रक्चर की स्टडी एनाटॉमी, एनाटॉमी कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, संयोजी ऊतक कनेक्टिव टिश्यू हैं जो कि जॉइंट्स में पाए जाते हैं, यानी कि इनको लिगामेंट्स भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसका आंसर भी लिगामेंट्स है, वे टिश्यू हैं जो दो हड्डियों को जोड़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, रिबकेज फेफड़ों और दिल का बचाव करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, नाखून केराटिन प्रोटीन से बने होते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी वन, नाखून सबसे कम अंगूठे का बढ़ता है, यानी कि अंगूठे का नाखून जो है उसकी ग्रोथ जो है सबसे कम होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, उंगली के नाखून का क्यूटिकल एपोनिचियम भी कहलाता है।
एपोनीचियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty three, exfoliator. Exfoliator पैर से मरी हुई त्वचा के सेल को ख़त्म करता है। और उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, पेडिक्योर पैर की दशा सुधारने में मदद करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, ब्लीचिंग त्वचा को टोन हल्का करने में मदद करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, पीपीई का फुल पूर्ण रूप यानी कि फुल फॉर्म ऑफ पीपीई संयुक्त स्वयं सुरक्षा उपकरण, जिसको इंग्लिश में पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, बाल अमीनो एसिड और प्रोटीन से बने हैं। उसके बाद ट्वेंटी एट, एनेजेन फेज को बाल के बढ़ने का फेज कहते हैं, एनेजन फेज। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी नाइन, टेलोजन बाल का रेस्टिंग फेज होता है, टेलोजन। और नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी, सीबम ग्लैंड को ऑयल ग्लैंड भी कहते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है सीपीयू का पूर्ण रूप यानी कि फुल फॉर्म सीपीयू की central processing unit, central processing unit होती है सीपीयू की फुल फॉर्म। और यूआरएल की फुल फॉर्म होती है uniform resource locator. Next question है जेपीजी, ये एक्सटेंशन होती है, प्रकार की फाइल का एक्सटेंशन है। तो ये जो है इमेज की एक्सटेंशन होती है, यानी कि जो फोटो होती है उसकी जब आप प्रॉपर्टी चेक करोगे तो वहाँ पर जेपीजी लिखा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है नाखून डैश हिस्सों में विभाजित होता है, तो इसका आंसर है चार। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्ट्रिप वैक्सिंग में त्वचा पर मोम की पतली लेयर लगाई जाती है। माइक्रोफोन एक इनपुट डिवाइस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी सेवन, मेमोरी संचारण का अवयव नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है thirty eight, one kilobyte dash byte के बराबर होता है, यानी कि एक हज़ार चौबीस के बी के, वो बाइट के एक हज़ार चौबीस is byte is equal to one K B, यानी कि वन किलो बाइट के बराबर होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है thirty nine, para language non verbal प्रकार का संचारण का उदाहरण है। तो ये था आपका क्लास नाइन्थ का ब्यूटी एंड वेलनेस के क्वेश्चन पेपर के जितने भी एक एक नंबर वाले क्वेश्चन थे उनका सॉल्यूशन। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल के बटन के ऊपर क्लिक कर ले ताकि जब नेक्स्ट वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।